नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका little knowledge में। आज हमारे पास है glucometer. अब ये है क्या, करते क्या है, किनके इस्तेमाल में आता है, किनको रखना चाहिए, किनको इस जांच करने का जानकारी रखना चाहिए, हमारे साथ बने रहिए वीडियो के अंत तक। हम अभी आपको बताते हैं कि इसको करते क्या हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे पास है मशीन और हमारे पास है लेंसेट, हमारे पास है कॉटन। तो अब इसको समझेंगे होता क्या है। तो ये है हमारे पास glucometer, ये है इसका स्ट्रिप और ये है नीडल। नीडल लगाने का एक औजार, लगाने के बाद इससे हम ब्लड निकालेंगे। तो शुगर मशीन किनको रखना चाहिए, किनके लिए उपयोगी है, ये हम आपको बताएंगे वीडियो के अंत तक, तो बने रहिए हमारे साथ। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक लेंसेट निकालेंगे, स्टेराइल नीडल है, और इसको सेट करते हैं इस मशीन में। यहाँ पे ये मशीन मेरा हो गया सेट। अब इसको आप एंटी क्लॉक घुमा करके इसके अंदर के टिप को आप हटा सकते हैं, नीडल के ऊपर जो कवर करने के लिए लगा हुआ है। ये हटाने के बाद इस कैप को आप लगाएं, इसको क्लॉकवाइज टाइट करेंगे। टाइट करने के बाद में यहाँ आप देख पा रहे हैं एक स्विच है और एक इंडिकेटर है, और यहाँ पे कुछ लेबलिंग किया हुआ है, मार्किंग किया गया है। ये मार्किंग किया गया है कि कितना मोटा स्किन है, उसके अनुसार इसका भेदन क्षमता कितना होना चाहिए। तो मेरा तो सॉफ्ट है, इसलिए हम इसको रखेंगे दो पर। दो पर हमने रखा और अभी हम तैयार करेंगे मशीन को इसमें स्ट्रिप लगा करके। और स्ट्रिप सिंगल यूज के लिए होता है, एक बार यूज करने के बाद में स्ट्रिप का कोई रोल नहीं रह जाता है। तो इस पे आ, इसके आगे और इसके पीछे में टच नहीं करना है, क्योंकि ज़रा सा भी आपके हाथ पर मॉइस्चर वगैरह है तो ये ख़राब हो सकता है। तो हम देख पा रहे हैं इसमें भी मेरा इंडिकेटर लगा हुआ है, इंडिकेट कर रहा है कि सीधे मशीन में इस तरह से जाएगा। तो यहाँ पे ओपनिंग है, इसमें हम इसको इंसर्ट करेंगे। हमने किया इसको इंसर्ट। इंसर्ट करने के बाद में हम यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ ब्लड मांगना शुरू किया। अब इसको वेटिंग में डालेंगे, हालांकि ज़्यादा देर वेटिंग में नहीं डालेंगे, जितना जल्दी मेरा प्रोसेस हो जाए। ये मेरे पास है स्टरलाइज कॉटन। हालांकि कॉटन में स्पीड की ज़रूरत होता नहीं है, क्योंकि ज़रा सा भी बाहरी सब पदार्थ रहने पे इसमें दिक्कत कर सकता है ब्लड में। आप इसको मिडिल फिंगर या रिंग फिंगर से जनरली ले सकते हैं। लेने के लिए आप किसी भी ब्लड से कर सकते हैं, बॉडी के कहीं का भी ब्लड है चलेगा।
तो इस तरह से हमने कर लिया इसको वाश। इसको यहाँ हम रखेंगे और यूज करने के बाद में दूसरा कॉटन हमें चाहिए। यहाँ ब्लड मांग रहा है, हमने सेट किया है दो पर। अब इसका पिस्टन को यहाँ से खींच करके कर लिया रेडी, हमने लोड हो गया। लोड होने के बाद में इसको आप फिंगर टिप से ऐसे उठा करके रखेंगे ताकि ब्लड यहाँ पे एब्जॉर्ब हो। ऐसे रखने के बाद में इसको हम करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए, इसको हम करेंगे पुश। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं ब्लड मेरा आना काफ़ी कम मात्रा में ब्लड मेरा आना शुरू हुआ। तो यहाँ पे इस पे हम स्ट्रिप पे लगाया, यहाँ सक किया। सक करने के बाद में इसमें टाइमिंग दिखाना शुरू किया। तब तक हम अपने कट पार्ट को कॉटन रख करके हटाएंगे। अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं एक सौ बारह, एक सौ बारह। अब इसको निकालेंगे स्ट्रिप को, इसको डिस्ट्रॉय करेंगे और अब हम समझेंगे शुगर कब चेक करें, क्यों चेक करें, कितना बार चेक करें, ये मशीन किनको किनको रखना उपयोगी होगा। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। तो ये मशीन उन व्यक्ति के लिए उपयोगी है जो शुगर के, जिनके घर में शुगर के पेशेंट हैं या सेडेंट्री लाइफ स्टाइल जिनका है, ऐसा लगे कि शुगर प्री डायबिटिक में लगभग वो क्रॉस कर चुके हैं, तो ऐसे व्यक्ति के लिए उपयोगी हो जाएगा। ये मशीन लगभग आपको अंडर थाउजेंड, एक हज़ार से कम में ही आपको मशीन उपलब्ध हो जाता है। तो ये मशीन अभी हमें रीडिंग दिया एक सौ बारह। तो वैसे व्यक्ति के लिए उपयोगी होगा जो शुगर के पेशेंट हैं। अब कई बार होता क्या है कि पेशेंट हाइपरग्लाइसेमिया में चले गए, हाइपोग्लाइसेमिया में चले गए। हाइपरग्लाइसेमिया मीन्स शुगर का, ब्लड शुगर का बढ़ जाना, हाइपोग्लाइसेमिया मीन्स ब्लड शुगर का कम जाना। तो माने कि बारह बजे रात में अगर किसी को ब्लड शुगर हाई होता है या डाउन होता है, कोई ओल्ड एज पर्सन, शुगर के पुराना पेशेंट ज़्यादा पसीना पसीना होने लगे, घबराहट होने लगे, तो ऐसे समय आप क्या कीजिएगा? तो मशीन रहता है तो फ़ौरन हम जांच करके कंफर्म कर लेते हैं कि शुगर बढ़ा है या घटा है, उसके अनुसार ट्रीटमेंट चलता है या हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत पड़ती है या मेडिसिन कम करना पड़ता है या देना पड़ता है। तो समझेंगे एक सौ बारह अभी एट रेंडम हमने जांच किया, R B S random blood sugar, जिसको कभी भी हम जांच कर सकते हैं। और दूसरा होता है ब्लड शुगर फास्टिंग, B S F blood sugar fasting. Fasting means खाना खाने से पहले, और लगभग छः घंटा का फास्टिंग होना चाहिए। जैसे खाना खाने से पहले ऐसा नहीं है कि मतलब दोपहर के हम खाना खाने वाले हैं उससे जस्ट पहले जांच कर लिए तो फास्टिंग में आएगा, नहीं। शुगर जांच करने के छः घंटा पहले तक पेट में कोई खाना नहीं होना चाहिए, उसको फास्टिंग बोलते हैं। तो जनरली हम लोग मॉर्निंग में करते हैं। दूसरा हो गया। तीसरा होता है P P, B blood sugar P P, post prandial, खाना खाने के दो घंटा के बाद जो टेस्ट करते हैं उसको पीपी कहते हैं। नॉर्मल रेंज हमारा क्या होगा, तो फास्टिंग का नॉर्मल रेंज होगा आपको अस्सी से लेकर के एक सौ दस तक। पीपी का हमारा नॉर्मल रेंज होगा नब्बे से लेकर आपको एक सौ चालीस तक। और रेंडम का हमारा नॉर्मल रेंज होगा ये भी नब्बे या सौ से स्टार्ट होगा, जो कि एक सौ तीस एक सौ चालीस तक जाएगा। कई लेबोरेटरी में थोड़ा बहुत दस पाँच का वेरी कर सकता है, लेबोरेटरी का और मशीन का रिपोर्टिंग में भी थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, क्योंकि हमने मशीन से जो टेस्ट किया है वो मेरा कैपिलरी ब्लड था और जो लेबोरेटरी से होता है वो वेनस ब्लड निकालते हैं, तो दस पंद्रह का वेरी करता है, दस पंद्रह मशीन से आपका ज़्यादा आता है। तो वैसे व्यक्ति के लिए उपयोगी है जिनके घर में शुगर के पेशेंट हैं। तो ऐसे ही इंटरेस्टेड वीडियो के लिए आप हमारे साथ बने रहिए little knowledge में, और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।